Hello friends, this is Deepak Singh और आज हम टॉपिक डिस्कस करेंगे WAGAH OF GUJARAT। अब कुछ लोग सोच रहे होंगे कि भाई सर पढ़ते वढ़ते नहीं है क्या कि WAGAH OF GUJARAT कहाँ पे हो गया, ये तो वाघा और अटारी बॉर्डर पे जो सेरेमनी होती है, wagah border जो होता है, या आपके पंजाब क्रॉस करके आपका वाघा आता है तो वहां पे होता है आपका, तो अमृतसर जाओ फिर उसके बाद अटारी आता है और फिर वाघा आपका जो सिटी है वो लाहौर में है, तो ये गुजरात में कहाँ से आ गया भाई? पर ये कोई फैक्चुअल एरर नहीं है, ये सिर्फ एक थोड़ा पोएटिक वे में कहा गया है कि WAGAH OF GUJARAT एक्चुअली जैसे आपका वाघा अटारी बॉर्डर पे आपका जो सेरेमनी होती है, आपका जो बॉर्डर क्रॉसिंग पॉइंट होता है, उसी तरीके से एक बॉर्डर क्रॉसिंग पॉइंट है आपका, आपका ये बॉर्डर दर्शन स्कीम एक आपकी लॉन्च करी गई है गुजरात गवर्नमेंट ने, ठीक है। तो उस स्कीम के अंदर आपकी एक जगह आपकी इनॉग्रेट करी है, ये हमारे होम मिनिस्टर हैं गुजरात से ही आपके, और आपके कोऑपरेटिव मिनिस्टर भी है। तो एक जगह है nadabet, N A D A B E T. So this is a place in Gujarat, यहाँ पे इंडो पाकिस्तान बॉर्डर के बिल्कुल आपके क्लोज है, ये आपका टाउन है। तो यहाँ पे आपका बॉर्डर दर्शन स्कीम आपकी लॉन्च करी गई है यहाँ पे आपका, तो गुजरात टूरिज्म ने। तो अगेन इस पॉइंट को अभी होम मिनिस्टर अमित शाह ने आपके यहाँ पे इनॉग्रेट करा था। तो फ्रेंड्स इसी के कंटेक्स्ट में मैंने आपको बताया था बॉर्डर दर्शन स्कीम, और अगर बॉर्डर को अगर हम हिंदी में बात करें तो seema darshan scheme, Seema, so that is a Hindi name of आपका बॉर्डर आपका। तो सीमा दर्शन स्कीम आपका हो गया, ये आपका प्रोजेक्ट है, सीमा दर्शन प्रोजेक्ट है। तो ये आपका गुजरात गवर्नमेंट का है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का नहीं है। ये भी गुजराती है और वैसे भी आपका होम मिनिस्टर कहीं पे भी जा सकते हैं। तो इन्होंने इनॉग्रेट करा था आपका सीमा दर्शन प्रोजेक्ट आपका होम मिनिस्टर अमित शाह ने आपका, ये आपका अप्रैल 10 को ही करा था। एंड that was आपका inaugurated an Indo Pak border viewing point in nadabet. तो ये आपका बॉर्डर व्यूइंग पॉइंट है, वहां पे जाके लोग आपका बॉर्डर देख सकते हैं, फील ले सकते हैं कि आपका इंडिया पाकिस्तान यहाँ पे डिवाइडेड है अक्रॉस द बॉर्डर। अगर किसी को पाकिस्तान बॉर्डर पॉइंट से देखना तो ये nadabet है गुजरात में, and that is around 200 kilometre from Ahmedabad. तो इसी जगह को जब इसको इनॉग्रेट करा गया था, this Indo Pakistan border viewing point in nadabet, तो इसी को इसलिए WAGAH OF GUJARAT कहा गया था। बट डोंट वरी, मैं आपको wagah border के बारे में भी बता दूंगा, थोड़ी सी इंफॉर्मेशन दे दूंगा और कहाँ कहाँ पे किस टाइप की सेरेमनीज होती हैं। तो इसी वजह से इसको WAGAH OF GUJARAT कहा गया था। nadabet again under seema darshan project, ये आपके प्रीलिम्स के लिए पॉइंट इंपॉर्टेंट है। अगेन एज आई मेंशन्ड कि this is the location of nadabet on Indo Pakistan, ये आपका पाकिस्तान के साथ आपकी बाउंड्री लेन है। अगर हम देखें तो ये आपका पाकिस्तान के साथ बाउंड्री लेन है यहाँ से, और यहाँ पे आपका nadabet आपका गुजरात में आपका है, लोकेटेड क्लोज टू आपका इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर में आपका, तो आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स जैसे मैंने आपको बताया था, it is located in the Rann of Kutch region, आपका रन ऑफ कच्छ के रीजन में आपका है ये, in nadabet in Gujarat. It is connected by a narrow bitumen road cutting across mud flats that get inundated during high tide. आपका वाटर एरिया के पास है। यहाँ पे आपकी पॉपुलेशन डेंसिटी, एग्रीकल्चर बहुत ही नेग्लिजिबल है, इसी वजह से यहाँ पे इनॉग्रेट करा गया है। And Pakistan is just around 150 metres from the border pillar at nadabet, तो यानी कि 150 मीटर के दूरी पे ही आपका है। तो ऑब्जेक्टिव इसका एक तो ये है कि इसका बॉर्डर टूरिज्म, seema darshan, बॉर्डर टूरिज्म आपका, आपका इंप्रूव करेगा यहाँ पे। जैसे आपका अटारी पे जाते हैं, वाघा पे जाते हैं, उसी तरीके से लोग यहाँ पे nadabet भी जाएंगे। But it will also restrict migration from the villages across the border to the Indian side. तो काफी इलीगल माइग्रेंट्स, माइग्रेशन होती रहती है आपकी पाकिस्तान साइड से आपकी इस एरिया में। तो यहाँ पे ये भी चेक करेगा कि थोड़ी हलचल मचेगी, यहाँ पे बॉर्डर व्यूइंग पॉइंट है, सिक्योरिटी फोर्सेज यहाँ पे ध्यान रखेंगी, तो यहाँ पे इलीगल माइग्रेशन जो होती रहती है उसको भी रोकेगा। And obviously most important point is, इसका ऑब्जेक्टिव है कि लोग वहां पे फ्रॉम जीरो पॉइंट, यानी कि जो इंडिया पाकिस्तान का आपका जो ऐसा एरिया है जो दोनों को बिलोंग नहीं करता, वहां से आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे। At zero point a high watch tower has been erected that will give visitor a view into the Pakistani territory and this will be monitored by the border security force in आपका बनासकांठा डिस्ट्रिक्ट ऑफ गुजरात। तो ये आपका हो गया। पर आप लोग कहेंगे कि वाघा तो ऑलरेडी है, तो यहाँ पे और इसमें वाघा में क्या डिफरेंस है इसमें? पहली बात तो ये wagah border के बारे में हम बात करेंगे तो बहुत एक आपकी हाई इंटेंसिटी परेड होती है वहां पे, आपकी इवनिंग परेड होती है वहां पे। तो पाकिस्तान और इंडिया दोनों की forces, BSF and Pakistani rangers, दोनों वो आपकी इवेंट परफॉर्म करते हैं। बट यहाँ पे पाकिस्तान इन्वॉल्व नहीं होगा, यहाँ पे सिर्फ इंडिया आपकी, इंडिया की जो बीएसएफ की फोर्स है आपकी, वही सिर्फ वहां पे आपकी सेरेमनी में परफॉर्म करेगी। एक परेड होगी ओपन एयर ऑडिटोरियम में, एक तो ये चीज होगी आपका। दूसरा हो गया यहाँ पे बहुत सारी और भी आपकी एक्टिविटीज होगी, रॉक क्लाइंबिंग, रैपलिंग, आपकी राइफल शूटिंग हो गया, एक तो छोटा सा म्यूजियम भी कंस्ट्रक्ट करा जाएगा यहाँ पे, क्योंकि 1971 वॉर में भी nadabet ने इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा था इस कंटेक्स्ट में, ठीक है। तो यहाँ पे ये सारी एक्टिविटीज भी होती रहेंगी। सीमा द फिर ये हो गया nadabet. और seema darshan प्रोजेक्ट के बारे में आपको मैंने बताया था कि this was inaugurated by Gujarat government in 2016 आपका। It is a joint initiative of the tourism department of the state government and the BSF Gujarat frontier border security force का भी जो गुजरात फ्रंटियर डिवीजन है उसने लॉन्च करा था। तो दो चीजें ध्यान रखना कि seema darshan पहली बात तो 2016 में गुजरात गवर्नमेंट ने लॉन्च करा था, किस गवर्नमेंट ने एंड किस एजेंसी के साथ आपका हो गया, क्वेश्चन पूछ सकते हैं, बीएसएफ के साथ, सीआरपीएफ के साथ, सीआईएसएफ के साथ। तो उस कंटेक्स्ट में आसाम राइफल्स तो यहाँ पे आएगा नहीं, ज्यादा कंफ्यूज हो नहीं पाओगे। तो ये बीएसएफ के साथ इन्होंने लॉन्च करा था आपका।
तो ये आपका seema darshan है। अब मैंने आपको ये भी बताया था कि nadabet ने 1971 की जो वॉर थी आपकी, इंडो पाकिस्तान वॉर थी आपकी, उसमें भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा था, क्योंकि बीएसएफ ने ना तो यहाँ पे सिर्फ पाकिस्तानी फोर्सेस को रोका था, but in fact they also captured 15 enemy post. पहले तो पाकिस्तान इन्वेड करने की कोशिश कर रहा था, पर बीएसएफ की फोर्सेस ने अपनी बहादुरी से ना सिर्फ उनको रोका, but in fact then they entered the Pakistani territories and captured 15 enemy post. But then the war was replaced by diplomacy आपका, and thanks to the Shimla agreement of 1972, जबकि जुल्फिकार अली भुट्टो एंड इंदिरा गांधी जी ने दोनों साइड ने आपका शिमला एग्रीमेंट साइन करा था, तो वहां पे ये टेरिटरीज आपकी वापस करनी पड़ी थी। 15 एनिमी पोस्ट थी और बीएसएफ ने आपका 1000 square kilometre of Pakistani territory in आपका नगर परकर एंड डिप्लो एरियाज, तो ये कैप्चर कर लिया था। तो अगेन हो सकता है कि इस कंटेक्स्ट में, शायद इसी कंटेक्स्ट में ये प्रीलिम्स से ज्यादा आपका मेंस में पूछ लिया जा सकता है, पोस्ट इंडिपेंडेंस हिस्ट्री में या फिर आपका इंटरनल सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से। Mainly post independence history general studies paper 1 में जो आता है, तो उसमें nadabet का सिग्निफिकेंस कंट्रीब्यूशन कुछ पूछ सकते हैं, तो ये मेंशन कर लेना। शिमला एग्रीमेंट आपको पता ही है, वहां पे it was regarded as one of the worst agreement वहां पे, जहां पे सीज फायर हुई थी आपकी, फिर डिसाइड करा था कि चलो दोनों साइड्स आपका इंश्योर करेंगे कि फाइट ना करें। एंड वहां पे ये भी डिसाइड करा था, शिमला एग्रीमेंट का मेजर पॉइंट था कि we will ensure that all the border conflicts will be sorted out bilaterally without any third party intervention. तो यूएन को निकाल दिया गया था कि अगर कश्मीर का मुद्दा है कैसे हम सॉल्व करेंगे, तो उसमें। और शिमला एग्रीमेंट का सबसे एक लेकिन वर्स्ट क्रिटिसिज्म ये था कि वहां पे इंडिया के पास आपके 93,000 आपके प्रिजनर्स ऑफ वॉर थे। In spite of that India return them, वो तो चलो रिटर्न करना था, but at least on some condition कि आप कश्मीर का इसे बिल्कुल निकल जाओ, कश्मीर का हमारा पार्ट वापस करो। इंडिया के पास बहुत सारी टेरिटरी भी थी पाकिस्तान की, वो भी रिटर्न कर दी थी, तो वो इंडिया ने गलत करा था, ये कहा जाता है कुछ क्रिटिक्स। बट अगेन ये ध्यान रखना कि nadabet में भी इंडिया ने 1000 स्क्वायर किलोमीटर ऑफ आपका area, 15 enemy post, Nagar Parkar and Diplo area capture कर लिए थे, जो इंडिया को रिटर्न करने पड़े थे। तो फ्रेंड्स ये था आपका nadabet के बारे में, ठीक है। I know आप मुझे नहीं देख रहे, आप पीछे वहां पे जिनकी टांग ऊपर जा रही है, एक बीएसएफ के जवान हैं, तो उनको फोकस कर रहे होंगे। तो अगेन ये आपका wagah border के बारे में, हो सकता है आप लोगों ने पर्सनली भी देखा होगा, तो wagah border के बारे में भी एक बार पढ़ लेते हैं। इस तरीके की सेरेमनी होती है wagah border में, तो कोशिश इनका ऑब्जेक्टिव रहता है कि अपने सर के ऊपर से, मतलब अपनी टांग इतनी ऊपर कर ली जाए कि बिल्कुल आपके सर के ऊपर चल जाए। तो wagah border के बारे में देख लेते हैं। असली वाघा, ये तो वाघा ऑफ आपका गुजरात हो गया, वो nadabet हो गया। पर हम ओरिजिनल wagah border के बारे में देखें जो आपका लाहौर में लोकेटेड है आपका पाकिस्तान में, एंड इसी के अक्रॉस आपका अटारी है आपका। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे अमृतसर के बिल्कुल पास है आपके ये। तो वाघा अटारी बॉर्डर के बारे में एक बार देख लेते हैं, फिर इसकी सेरेमनी के बारे में भी देख लेते हैं। तो अटारी है, it's a village in Amritsar district of Punjab. अब पंजाब भी वैसे इंडिया साइड भी है और पाकिस्तान साइड भी है, तो इसलिए यहाँ पे मैंने स्पेसिफिकली मेंशन करा है पंजाब ऑफ इंडिया। तो ये अमृतसर डिस्ट्रिक्ट में है अटारी आपका, and it is just 3 kilometre from the India Pakistan border at आपका Wagah. And Wagah is a village located in Lahore, Punjab में आपका, पाकिस्तान में। And it is famous for the Attari Wagah border आपका ceremony that serves also as a goods transit terminal and a railway station between Pakistan and India. तो आपका वाघा से ही आपका वहां पे गुड्स भी ट्रांसपोर्ट होते हैं, रेलवे भी आपका ट्रैवल करती है, और साथ में आपका यहाँ पे आपकी जो इवनिंग सेरेमनी होती है वो भी होती है। तो the Wagah Attari border ceremony happens at the border gate 2 hours before sunset each day. The flag ceremony is conducted by Pakistani rangers उनकी साइड पे and Indian border security force आपका। तो जैसे उनकी भी पैरामिलिट्री फोर्स आपकी पाकिस्तान रेंजर्स है कि इंडिया के साइड पे बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। 1959 से ही आपकी सेरेमनी चल रही है and again it comprises elaborate rapid dance like manoeuvres and raising legs high as high as possible, जैसे उस फोटो में दिखाया था। तो आपकी अटारी वाघा बॉर्डर पे होती है। तो आपका nadabet हो गया। nadabet में वहां पे पाकिस्तान की साइड पे कुछ ऐसी सेरेमनी होगी, सिर्फ इंडिया की साइड में ही होगी, आपकी बीएसएफ करेगी। अटारी वाघा हो गया, वो मैंने आपको बता दिया। साथ में ऐसी कुछ परेड्स और इवेंट्स और भी होती हैं इवनिंग टाइम पे, जैसा हो गया पंजाब में ही होती है दो जगह पे। फजलिका के पास एक जगह है आपका महावीर सदकी बॉर्डर, तो अगर ये इंडिया पाकिस्तान का बॉर्डर है near Fazilka in Punjab and near Firozpur एक आपका बॉर्डर है हुसैन वाला एंड गंदा सिंह वाला बॉर्डर। तो ये दो बॉर्डर हैं, यहाँ पे भी आपकी कुछ सेरेमनीज होती है, बट अगेन इतने इलेबोरेट नहीं होती और जितनी आपकी अटारी वाघा बॉर्डर पे होती है इतनी ज्यादा ग्रैंड्योर के साथ लार्ज स्केल पे आपकी होती है। तो ये भी ऐसी कुछ आपकी है। तो अगेन पूछा जा सकता है कि कहाँ कहाँ पे ऐसी आपकी बॉर्डर व्यूइंग पॉइंट या फिर आपका सीमा दर्शन के कंटेक्स्ट में आपका है। ये इनिशिएटिव्स भी वैसे आपके सीमा दर्शन के अंदर आ जाते हैं, बट स्पेसिफिकली सीमा दर्शन नाम की स्कीम आपकी गुजरात ने लॉन्च करी है। तो डोंट गेट कंफ्यूज कि मेनली पंजाब में ही वैसे ध्यान आता है कि पंजाब गवर्नमेंट ने ऐसा करा होगा, लोग बिना सीमा दर्शन स्कीम के भी आपके अटारी वाघा बॉर्डर या फिर इन टाउन्स पे आपके जाते हैं सेरेमनी के लिए। पर nadabet जो आपका लॉन्च करा गया इंडो पाक बॉर्डर व्यू पॉइंट, वो सीमा दर्शन स्कीम ऑफ गुजरात के अंदर लॉन्च करा गया। तो फ्रेंड्स ये था मेरा लेक्चर आपका nadabet के ऊपर या फिर इंडिया पाकिस्तान आपका बॉर्डर व्यूइंग पॉइंट या फिर WAGH OF GUJARAT. तो आई होप आपको ये लेक्चर अच्छा लगा हो। If you like the lecture, then do press the like button, share it with your friends and subscribe to the channel of A-Cube IAS. If you have any query with respect to this lecture or any other point, please feel free to connect with us. This is our, so these are our social media platforms: Facebook हो गया, Instagram हो गया, Telegram हो गया, YouTube.
Youtube हो गया। And this is our contact number nine three one nine zero five seven six double zero. If you have any query with respect to this lecture or in any other, uh, your preparation for UPSC, please feel free to connect with us. So friends, this is Deepak Singh on behalf of A-Cube IAS. Bye. Thank you.